नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं S P N nine news. Jail से रिहा होते navjot sidhu ने मोदी सरकार पर जबरदस्त तरीके से हमला बोला। वहीं rahul gandhi की सदस्यता का भी जिक्र किया। भगवंत मान को भी उन्होंने नहीं छोड़ा और उन पर भी जबरदस्त तरीके से हमला बोला और साफ शब्दों में कहा कि आज देश में में लोकतंत्र खत्म हो गया है। एक सिद्धू मरवा दिया, दूसरा भी, दरअसल कह रहे हैं एक सिद्धू मरवा दिया, दूसरा भी मरवा दो, मैं नहीं डरता। सिक्योरिटी कम होने पर navjot singh sidhu का पहला बयान हमारे सामने आया। पंजाब के पंजाब कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और कांग्रेस नेता navjot singh sidhu ने पटियाला जेल से रिहाई के बाद जहां केंद्र सरकार और पंजाब सरकार पर जमकर हमला बोला, वहीं सुरक्षा कम किए जाने के मुद्दे पर भी सिद्धू का दर्द छलका। सिद्धू ने कहा कि मेरी सुरक्षा कम की गई है, पहले एक सिद्धू को मरवा दिया, अब दूसरा भी मरवा दो। आपको बता दें कि शनिवार को ही पंजाब सरकार ने सिद्धू की जेड प्लस सिक्योरिटी में कटौती करते हुए उनकी वाई सिक्योरिटी कर दी थी। आपको बताते चलें कि कांग्रेस नेता navjot singh sidhu ने अपनी सुरक्षा कम किए जाने पर प्रतिक्रियाएं देते हुए कहा कि मैं संविधान को अपना ग्रंथ मानता हूं, तानाशाही की जा रही है, जो संस्थाएं संविधान की ताकत थी उन्हें गुलाम बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा, मैं घबराता नहीं हूं, न ही मौत से डरता हूं, क्योंकि मैं जो कुछ कर रहा हूं पंजाब की अगली पीढ़ी के लिए कर रहा हूं। सिद्धू ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधते हुए कहा कि आज लोकतंत्र बेड़ियों में जकड़ा हुआ है। उन्होंने कहा कि पंजाब में राष्ट्रपति शासन लगने की साजिश चल रही है, पंजाब देश की ढाल है जिसे तोड़ने की कोशिश की जा रही है। साथ ही सिद्धू ने कहा कि पंजाब में अल्पसंख्यकों के खिलाफ केंद्र सरकार साजिश रच रचने में लगी हुई है। उन्होंने केंद्र पर निशाना साधते हुए कहा कि पहले पंजाब में कानून व्यवस्था को लेकर समस्या पैदा की जाती थी, फिर उन उसको नियंत्रण करने की कोशिश की जाती थी। अगर पंजाब को जमकर करने की साजिश की गई तो खुद भी कमज़ोर हो जाएंगे। पंजाब को कमज़ोर करके कोई सरकार मजबूत नहीं बन सकती है। वहीं सिद्धू ने सी एम मान के को अखबारी मुख्यमंत्री बताकर उन पर भी निशाना साधा। rahul gandhi की सदस्यता को लेकर इतनी नाराज हैं और वो मोदी सरकार पर हमला बोले। अभी देखना पड़ेगा कि क्या rahul gandhi की सदस्यता वापस होगी। मोहम्मद आसिफ की report, S P N nine news.